एक शहर में एक छोटा सा परिवार रहता था। शालू स्कूल जाने लायक हो गई थी। एक दिन दोनों इसी बारे में घर पर बात करते हैं। अब हमें शालू को स्कूल में डाल देना चाहिए। वैसे तो वो पड़ोस वाली शीला दीदी है ना, वो बता रही थी यहाँ से थोड़ी दूर पर छोटे बच्चों का स्कूल खुला है।
अच्छा ऐसी बात है तो हम कल चल कर देखाते हैं। अगर सब सही हुआ तो हम शालू को उसी स्कूल में डाल देंगे। हम्म?
अगले दिन रवि और शीला दोनों शालू को लेकर उस स्कूल में जाते हैं। स्कूल बहुत ही सुंदर है। वहाँ बहुत बड़ा खेलने का मैदान जिसमें तरह तरह के झूले होते हैं। शालू तो ये सब देखकर ही बड़ी खुश हो जाती है। मम्मी पापा, मुझे इसी स्कूल में पढ़ना है। ओ हो हो देखो तो जरा, इसे अभी से स्कूल में पढ़ने की कितनी जल्दी हो रही है। थोड़े दिन बाद जब मन भर जाएगा ना तो फिर स्कूल के नाम से ही रोना शुरू हो जाएगा।
<laughs> ये तो सही बात है। चलो, खैर अभी अंदर चलो, मैडम से बात करनी है।
दोनों अंदर जाकर प्रिंसिपल से बात करते हैं। रवि और सीमा को स्कूल बहुत ही पसंद आता है तो वो उसी दिन शालू का उस स्कूल में एडमिशन करवा देते हैं। अगले दिन से शालू स्कूल जाना शुरू कर देती है। उसका पहला दिन होता है तो वो बड़ी ही खुश होती है। सीमा उसे स्कूल छोड़ने जाती है। स्कूल पहुंचते ही स्कूल के गेट पर एक टीचर खड़ी होती है। हेलो, मेरा नाम अनामिका है, मैं शालू की टीचर हूँ। आप स्कूल के अंदर नहीं आ सकते, बस बच्चा ही स्कूल में एंट्री कर सकता है। तो आप शालू को छोड़ जाइए, मैं इसे क्लास में ले जाऊंगी। अच्छा, ऐसी बात है, तो आप इसे ले जाइए। बाय मम्मी, छुट्टी में मुझे लेने आना। हाँ मेरी प्यारी बच्ची, अच्छे से पढ़ाई करना। टीचर शालू को पीछे के रास्ते से होती हुई एक सुनसान जगह ले जाने लगती है। तभी शालू बोल पड़ती है, मैडम मेरा स्कूल तो वहाँ है ना? हाँ बेटा, पर आपकी क्लास का रास्ता यहाँ से है। अगर आप वहाँ से जाओगे तो बड़े बच्चे आपको बहुत परेशान करेंगे। क्या आप चाहते हो आपको बड़े बच्चे परेशान करें? नहीं मैडम। तो फिर बस चुपचाप मेरे साथ चलती रहो। टीचर शालू को लेकर क्लास में जाती है। वहाँ पहले से ही काफी सारे बच्चे होते हैं। सभी बच्चे शालू की तरफ देख रहे होते हैं और सब बहुत ही डरे हुए लग रहे होते हैं। शालू तो हर बात से अनजान बस अपने नए स्कूल की खुशी में पागल हो रही होती है। उसे क्या पता होता है कि उसकी खुशी भी बाकी बच्चों की तरह गायब होने वाली है। चलो तुम उधर सीट पर जाकर बैठ जाओ। ठीक है मैडम। शालू अपनी सीट पर जाकर बैठ जाती है। उसके बाद टीचर बच्चों को पढ़ाना शुरू करती है। वो एक चौक उठाती है और ब्लैक बोर्ड पर एक मुश्किल सा सवाल लिखती है। उठो राहुल, चलो जल्दी से मुझे एक मिनट के अंदर अंदर ये सवाल सॉल्व करके दिखाओ।
ये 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 तो बहुत मुश्किल है, मैं कैसे करूँगा? मुझे तो गिनती भी नहीं आती।
मुझसे जुबान लड़ाएगा? तेरी इतनी हिम्मत? टीचर की आंखें गुस्से में लाल हो जाती हैं और धीरे धीरे वो तो एक चुड़ैल का रूप ले लेती है। गुस्से में वो राहुल के बाल पकड़ती है और उसे खींचते हुए सबके सामने लाकर खड़ा कर देती है। शालू की हालत उस चुड़ैल को देखकर ही खराब हो जाती है। उसकी आंख से आंसू और हाथ पैर बुरी तरह कांपने लगते हैं। वो मन ही मन बहुत घबराई हुई होती है, पर टीचर को राहुल पर कोई तरस नहीं आ रहा होता। अभी के अभी ये सवाल कर, वरना तुझे पता है ना मैं बच्चों के साथ क्या सुलूक करती हूँ। <laughs>
सो सो सॉरी मैडम, मुझे माफ़ कर दो। मैं मैं कल पढ़ कर आऊँगा। आप मुझे सजा मत देना।
अरे मेरा प्यारा बच्चा, मैं तुझे कैसे माफ़ कर सकती हूँ? हम्म, सजा तो तुझे ज़रूर मिलेगी, और वो भी पिछली वाली से ज़्यादा खतरनाक। <laughs> चुड़ैल टीचर इधर उधर देखती है और फिर उसकी नज़र एक टूटे हुए बिजली के बोर्ड पर जाती है। करंट वाली दो तारें बाहर निकालती है। <laughs> अब कितना मज़ा आएगा जब मैं तुझे करंट लगाऊँगी और तू मेंढक की तरह नाचेगा। सारे बच्चे ताली बजाना, ठीक है?
नहीं मैडम, ऐसे मत करो। प्लीज़ मैडम, मुझे करंट मत लगाओ।
सब बच्चे राहुल को ऐसी हालत में देखकर बड़े घबराए हुए होते हैं, पर चुड़ैल को राहुल के रोने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो दोनों तारों को राहुल के हाथों पर लगाने लगती है। राहुल ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है और सॉरी बोलता रहता है, पर चुड़ैल को उसे ऐसे चिल्लाते देख और मज़ा आता है। वो बार बार उसे करंट लगाती है और बड़ी खुश होती है। वो तब तक ऐसा करती है जब तक राहुल बिल्कुल बेहोश नहीं हो जाता। उसके बाद वो शालू को खड़ा करती है। अरे मेरी प्यारी बच्ची, मैं तुझे कैसे भूल गई? हम्म, तेरा तो आज पहला दिन है और मैंने तेरा स्वागत भी नहीं किया। हम्म, ये तो बहुत गलत बात। मुझे मम्मी के पास जाना है, मुझे मम्मी चाहिए। चुप, बिल्कुल चुप। अगर जरा सी भी आवाज़ निकाली तो तुझे गंजा कर दूँगी, समझी? और हाँ, अगर किसी बच्चे ने घर जाकर कुछ बोला तो फिर मैं उसको खिड़की के बाहर उल्टा लटका दूँगी और चूहे वाले कमरे में अकेला बंद कर दूँगी। <laughs> शालू डर के मारे चुप हो जाती है, पर उसकी आँखों से आँसू निकलना बंद नहीं होते। चुड़ैल शालू को बहुत मारती और डराती है। पूरे दिन वो किसी न किसी बच्चे को मारती ही रहती है, जैसे ऐसा करने से उसे कितना मज़ा आ रहा हो। इतना करने से भी उसका मन नहीं भरता और वो अपने एक बड़े से बैग से एक डंडा निकालती है, पर तभी स्कूल की बेल बज जाती है। बच गए तुम लोग, जाओ जाओ अब यहाँ से। और हाँ, अगर किसी को बताया तो। <laughs> सब बच्चे खुशी से क्लास से बाहर भागते हैं और सब गेट पर जाकर अपने मम्मी पापा को जाकर चिपक जाते हैं। शालू भी अपने मम्मी पापा को देखते ही उनके गले लग जाती है। वो बहुत ही घबराई हुई होती है और पूरे रास्ते बिल्कुल चुपचाप रहती है। सुबह तो तुम इतना खुश थी, पर अब इतना चुप क्यों हो? क्या हुआ, कोई बात है क्या? स्कूल अच्छा नहीं है क्या? नहीं, वो वो मम्मी वो वो नहीं नहीं अ, कुछ नहीं, अ, स्कूल अच्छा है, मैडम भी अच्छी है।
शालू घर पहुंचकर भी चुपचाप ही रहती है। वो अपनी माँ को सब सच बताना चाहती है, पर कहीं उसे टीचर चूहे वाले कमरे में बंद न कर दे, इस डर से कुछ नहीं बोलती। रवि और सीमा को लगता है कि शायद शालू थक गई है इसलिए ऐसा कर रही है, इसलिए वो इतना ध्यान नहीं देते। पर अगली सुबह जब दोबारा स्कूल जाने का टाइम होता है तो शालू तो स्कूल जाने से घबराने लगती है। अब मम्मी, वो वो मेरे पेट में दर्द है, मुझे स्कूल नहीं जाना। देखा, मैंने कल ही आपको बोला था ना कि थोड़े दिन बाद ही इसके स्कूल ना जाने के बहाने शुरू हो जाएंगे। आज तो दूसरा ही दिन है। नहीं मम्मी, सच में मेरे पेट में दर्द है। सीमा शालू का एक बहाना नहीं सुनती और जबरदस्ती उसे स्कूल छोड़ आती है। वहां फिर से वही टीचर उसे क्लास में ले जाती है और फिर क्लास में जाते ही चुड़ैल में बदल जाती है। उसके बाद उसका वही बच्चों पर अत्याचार शुरू हो जाता है। वो बच्चों को मारती पीटती और खूब डराती। बच्चे कभी भी डर की वजह से घर पर नहीं बता पाते थे और ना शालू कभी बता पाती थी। ऐसे ही बहुत दिन निकल जाते हैं और अब सीमा और रवि को शक होने लगता है कि आखिर ऐसी क्या बात है कि उनकी बेटी इतना चुप और डरी हुई क्यों रहती है। एक दिन सीमा अचानक स्कूल की छुट्टी होने से पहले ही पहुंच जाती है और रिसेप्शन पर जाकर मैडम से बात करती है। मैडम, मेरी बेटी शालू को प्लीज भेज दीजिए, वो दरअसल हमें अचानक कहीं जाना पड़ रहा है इसलिए मैं जल्दी आ गई। कौन शालू मैडम? मेरी बेटी शालू, पिछले महीने ही मैंने इस स्कूल में उसका एडमिशन करवाया है, वो नर्सरी में पढ़ती है। मैं अभी पूछ कर बताती हूँ मैडम, वैसे मुझे हर बच्चे की जानकारी रहती है और मैं किसी शालू को नहीं जानती। रिसेप्शनिस्ट फोन करके पूछती है तो पता चलता है कि शालू नाम की कोई बच्ची नर्सरी क्लास में नहीं पढ़ती। मैंने बोला था ना मैडम आपको कि यहाँ नर्सरी क्लास में कोई शालू नाम की बच्ची नहीं पढ़ती। सीमा तो ये बात सुनकर घबरा जाती है। वो स्कूल में शोर मचा देती है। उसके बाद प्रिंसिपल वहां आ जाती है और सीमा से पूछती है कि वो शोर क्यों मचा रही है। स्कूल वाले बोल रहे हैं कि मेरी बेटी यहाँ नहीं पढ़ती, जबकि मैं रोज उसे स्कूल छोड़कर जा रही हूँ और छुट्टी में मुझे वो वहीं गेट पर मिलती है। आपको तो याद होगा ना मैडम, मैं और मेरे हस्बैंड दोनों आए थे एडमिशन करवाने। अरे हाँ, मुझे याद आया, आप तो उसका उसी दिन एडमिशन करवा कर गए थे, पर आपकी बच्ची अगले दिन स्कूल ही नहीं आई मैडम। हमें लगा शायद आपका मन बदल गया होगा। पूरे स्कूल में शोर मच जाता है और सब जगह शालू को ढूंढा जाता है, पर शालू कहीं नहीं मिलती। फिर स्कूल की छुट्टी हो जाती है तो सीमा देखती है कि उसकी बेटी पीछे के रास्ते से आ रही है। शालू, मेरी बच्ची, मिल गई मेरी बेटी, तू कहाँ थी मेरी बच्ची? उसके बाद प्रिंसिपल शालू को खुद बिठाकर उससे सब पूछती है कि उसकी क्लास कहाँ है। शालू उन्हें पीछे के रास्ते से ऊपर अपनी क्लास लेकर जाती है तो प्रिंसिपल सब समझ जाती है। मैं सब समझ गई हूँ कि आपकी बेटी के साथ क्या हुआ है। दरअसल यहाँ पहले एक क्लास होती थी और उसमें अनामिका नाम की मैडम बच्चों को पढ़ाती थी। वो बच्चों को बहुत बुरी तरीके से मारती थी और जब एक बच्चे के पेरेंट्स ने उसकी कंप्लेंट की तो हमने उसे स्कूल से निकाल दिया। उसने स्कूल में बहुत हंगामा किया और निकलने से मना कर दिया।
जब हमने उसकी एक नहीं सुनी तो एक दिन उसने आखिरी दिन में अपनी क्लास के सारे बच्चों को जहर देकर मार डाला और खुद भी फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। उसके बाद वो क्लास हमने हमेशा के लिए बंद कर दी थी। पर शालू तो अपने साथ पढ़ने वाले बच्चों के बारे में हमें बताती थी, तो वो बच्चे कौन हैं? वो वही बच्चे हैं जो सब मर चुके हैं। सीमा के पैरों तले जमीन ही खिसक जाती है। अगले दिन प्रिंसिपल शांति पाठ करवाकर उस चुड़ैल को वहीं बंद कर देती है। उसके बाद जब शालू स्कूल जाती है तो कभी नहीं डरती। शहर से कुछ दूरी पर एक बहुत बड़ा और घना जंगल था। उस जंगल में एक चुड़ैल अपनी चुड़ैल बेटी के साथ रहती थी। वो चुड़ैल अपनी चुड़ैल बेटी को बहुत प्यार करती थी और प्यार से उसे बिनी बुलाती थी। बिनी चुड़ैल दिखने में थोड़ी अलग थी। उसका आधा शरीर चुड़ैल का और आधा शरीर बकरी का था। एक दिन बिनी दूर पहाड़ी पर खड़ी होकर स्कूल जाते हुए बच्चों को देख रही थी। इतने गौर से क्या देख रही हो बिनी? माँ, मैं बस उन सभी बच्चों को देख रही हूँ जो स्कूल जा रहे हैं। वो देखो, मेरा भी बहुत मन करता है स्कूल जाने का, स्कूल में बैठकर पढ़ने का। माँ, मुझे भी स्कूल जाना है, क्या तुम मुझे स्कूल भेज सकती हो? बिनी की बातें सुनकर माँ की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मैं अपनी बेटी को जरूर स्कूल भेजूंगी और तुम्हें खूब पढ़ाऊंगी। पर माँ, ये तो संभव ही नहीं है। मैं इस हालत में कैसे स्कूल जाऊंगी? मुझे देखकर तो सभी बच्चे डर जाएंगे और तो और मुझे तो कोई स्कूल में घुसने तक नहीं देगा। ये सब तुम मुझ पर छोड़ दो। अगर मेरी बेटी को पढ़ने की इतनी ही लगन है तो एक माँ अपनी बेटी के लिए इतना भी नहीं कर सकती। मैंने कभी तुम्हें बताया नहीं कि मुझे जादू भी आता है। मैं तुम्हें जादू से एक साधारण लड़की बना दूंगी, फिर तुम स्कूल जा सकती हो। क्या सच में माँ, तुम्हें जादू आता है? इसका मतलब मैं भी अब दूसरी लड़कियों की तरह दिखूंगी। अब तो मैं भी स्कूल जाऊंगी, सहेलियां बनाऊंगी। फिर क्या था, अगले दिन सुबह सुबह चुड़ैल अपने सामने बिनी को बुलाती है और कहती है, बिनी, मैं तुम्हें अब एक साधारण लड़की बनाने वाली हूँ, पर एक शर्त पर। हाँ माँ, बोलो ना, क्या शर्त है? मुझे तुम्हारी सारी शर्त मंजूर है, बस तुम मुझे इन चुड़ैल रूप से छुटकारा दिला दो और एक लड़की बना दो। मेरी शर्त यह है कि स्कूल की छुट्टी होते ही तुम सीधा घर आओगी, इधर उधर नहीं जाओगी, क्योंकि मेरा जादू सिर्फ आधे दिन ही चलेगा। मतलब सूरज ढलते ही ये जादू टूट जाएगा और तुम फिर से चुड़ैल रूप में आ जाओगी। मतलब यही ना कि जादू सिर्फ सूरज की रोशनी में ही चलेगा, चांद की रोशनी में नहीं। तुमने बिल्कुल सही समझा। बिनी अपनी चुड़ैल माँ की हर बात मानती है। चुड़ैल आंखें बंद करती है और बिनी पर कुछ जादू करती है। बिनी धीरे धीरे एक साधारण लड़की में बदल जाती है। माँ, माँ देखो मुझे, मैं कितना बदल गई। अब मैं चुड़ैल बकरी नहीं हूँ। फिर चुड़ैल भी अपना रूप बदलकर बिनी का दाखिला स्कूल में कराती है। अगली सुबह बिनी का स्कूल में पहला दिन था। बिनी स्कूल में खूब मन लगाकर पढ़ी। आज उसने कई सारे दोस्त भी बनाए अपने। छुट्टी के समय क्या हम दोनों साथ में चल सकते हैं? बातें करते हुए जाएंगे तो बहुत मजा आएगा। बताओ क्या बोलती हो? हाँ हाँ, क्यों नहीं, अब तो हम दोस्त बन गए हैं, साथ में जा सकते हैं। वैसे भी तुम्हारे साथ जाने में मुझे बहुत अच्छा लगेगा। छुट्टी होने पर बिनी सलोनी को एक छोटे रास्ते से जाने को बोलती है।
छोटा रास्ता? क्या सच में स्कूल से घर तक जाने का यहाँ छोटा रास्ता भी है? मुझे तो कभी नहीं मालूम पड़ा उस रास्ते के बारे में। आज मैं तुम्हें वो रास्ता दिखाती हूँ, चलो मेरे साथ। पर उस रास्ते के बीचों बीच पहुंचते ही बिनी अपने असली रूप में आ जाती है। सलोनी उसे बकरी चुड़ैल के रूप में देखकर हैरान तो थी ही और डरी हुई भी थी। तो, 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 तो तुम बिनी से बकरी? नहीं नहीं, चुड़ैल कैसे बन गई? क्या है ये सब? कौन हो तुम? <laughs> तुमने सही पहचाना, मैं बिनी हूँ, तुम्हारी सहेली, पर मैं एक चुड़ैल भी हूँ। कई दिनों से इंसान का मांस खाने का बहुत मन था, इसीलिए मैंने स्कूल में दाखिला लिया, स्कूल के बच्चों को खाने के लिए, और मैं धीरे धीरे सभी बच्चों को खा जाऊंगी, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। <laughs> ये ये तुमने सही नहीं किया। <laughs> मैं अभी जाकर सबको बताती हूँ तुम्हारे बारे में। <laughs> जिंदा रहोगी तो बताओगी ना मेरे बारे में। <laughs> चुड़ैल सलोनी को भागने नहीं देती। उसे मारकर वो बकरी चुड़ैल उसे पूरा खा जाती है। उसकी हड्डियों तक को चबा जाती है ताकि उसकी माँ को इसकी भनक भी ना लगे। सलोनी को खाने के बाद बिनी घर पहुंचती है। आज का दिन कैसा रहा स्कूल में? बहुत ही अच्छा रहा माँ, मेरे वहाँ बहुत से दोस्त भी बने। पता है छुट्टी के समय आज मैं अपनी सहेली के साथ ही आई। माँ स्कूल तो बहुत ही अच्छा है। अच्छा ठीक है, पर ध्यान देना मेरी कही हुई बात का कि सूरज ढलने से पहले तुम्हें घर पहुंचना है। हाँ माँ, मुझे सब। अगले दिन बिनी फिर से स्कूल जाती है। हमने पढ़ाई तो बहुत कर ली, इसलिए मैंने ये सोचा है कि पढ़ाई के अलावा कुछ अलग किया जाए। हम्म, इसलिए कल हम सब पिकनिक जाएंगे और सभी बच्चों को पिकनिक जाना है। हम सब खूब मस्ती करेंगे वहां। पिकनिक का नाम सुनकर सभी बच्चे खुशी के मारे उछलने लगते हैं। इसलिए बिनी भी स्कूल के बाद सीधा घर पहुंचती है और माँ से पिकनिक पर जाने की बात कहती है। पिकनिक? नहीं, मैं तुम्हें इसकी इजाजत कतई नहीं दूंगी। क्या तुम भूल गई कि हम कौन हैं? अगर गलती से भी ये राज किसी दूसरे को पता चल गया तो हमारा इस जंगल में भी रहना दुश्वार हो जाएगा। इसलिए मैं तुम्हें पिकनिक जाने की इजाजत नहीं दूंगी। माँ की बात सुनकर बिनी रोने लगती है। माँ से गुस्सा भी हो जाती है, बात नहीं करती। इसलिए बेटी के आगे माँ हार जाती है और पिकनिक जाने की इजाजत दे देती है। अगले दिन सभी बच्चे पिकनिक मनाने जाते हैं। बहुत सुंदर और हरी भरी जगह। मैडम, ये जगह तो बहुत सुंदर है, इससे पहले कभी नहीं देखी इतनी सुंदर जगह।
और यहाँ कितने रंग बिरंगे फूल भी हैं। मेरी तो इन फूलों से नजर ही नहीं हट रही।
और मेरी तुम सबसे, तुम्हें देखकर मेरे मुंह में पानी आ रहा है। कब तुम सब मेरे पेट में जाओगे और मेरी भूख मिटाओगे? हाँ मैडम जी, ये बहुत ही सुंदर जगह है, पर इससे भी कहीं ज्यादा सुंदर जगह मुझे पता है, वो यहीं पास में है। क्या हम सब वहां भी चलें? अच्छा, इससे भी सुंदर जगह भला कोई हो सकती है। ठीक है, फिर हम सब वहां चलते हैं। बिन्नी सभी को झूठ बोलकर जंगल की तरफ ले आती है। बस थोड़ा सा और चलना होगा, आगे थोड़ी दूर पर ही है वो जगह। टीचर और सभी बच्चे जंगल पहुंच जाते हैं। चारों ओर बड़े बड़े पेड़ और सन्नाटा देख बच्चे डरने लगते हैं और वहां से जाने की जिद करते हैं। शाम हो जाती है, तभी सूरज डूब जाता है और धीरे धीरे बिन्नी बकरी चुड़ैल बन जाती है। तुम बिन्नी तो नहीं हो, तुम तो कोई चुड़ैल हो। बच्चों सभी भागो जल्दी, ये चुड़ैल हम सबको खा जाएगी। अब तुम सब मेरे घर में हो, ये मेरा इलाका है। तुम सबको मैं यहाँ जानबूझकर लाई। तुम सब मेरी चाल में बहुत आसानी से फंस गए, जैसे बाकी बच्चे आ गए थे मेरी चाल में। इसका मतलब जो बच्चे गायब हुए स्कूल से उन्हें तुमने मारा? हाँ, मैंने खाया। मेरी माँ ने जब से मुझे इस बकरी के धड़ के साथ जोड़ा है तब से मैं बहुत भूखी रहती हूँ। मेरा पेट कभी भरता ही नहीं। क्या करूँ अब मैं? अब तो तुम्हारे भोजन बनने से कोई नहीं रोक सकता, इसलिए चुपचाप तुम सब मेरे मुंह में आ जाओ मेरा भोजन बनने के लिए। चुड़ैल जैसे ही बच्चों की तरफ बढ़ती है उन्हें खाने के लिए, तभी उसकी माँ उसके सामने आकर खड़ी हो जाती है। अपने ही गुरु को मारने में तुम्हें शर्म नहीं आ रही? मुझे नहीं पता था कि मेरी ही बेटी मुझे धोखा दे रही है। छी, मुझे शर्म आती है तुम्हें बेटी कहते हुए। माँ ऐसा नहीं है, वो मैं सच बोल रही हूँ। मैंने कुछ नहीं किया, बल्कि ये सब लोग मुझे मारने के लिए यहाँ आए। तुम्हें क्या लगता है कि मुझे कुछ पता नहीं? मुझे सब पता चल गया है कि तुमने मुझसे झूठ बोला स्कूल जाने के लिए। तुम्हें स्कूल पढ़ने नहीं, इंसानी मांस खाने जाना था। जिन बच्चों को तुमने मारा उसकी सजा तो तुम्हें मिलकर रहेगी। नहीं माँ, मुझसे गलती हो गई, अब नहीं करूंगी दोबारा ऐसा, मत दो मुझे सजा। चुड़ैल अपनी बेटी की एक नहीं सुनती। वो अपनी जादू से अपनी चुड़ैल बेटी को पूरी की पूरी बकरी बना देती है। अब तुम जिंदगी भर इसी हालत में रहोगी और इस जंगल की घास खाओगी बस। मैं भी अब तुम्हारे साथ नहीं रहूंगी, इसलिए मैं जा रही हूँ हमेशा हमेशा के लिए तुमसे दूर। चुड़ैल अपनी बेटी को पूरी बकरी बनाकर खुद गायब हो जाती है और सभी बच्चे चुड़ैल के साय से आजाद।